Welcome to future है दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे edge banding Machine के ऊपर। edge banding Machine क्या चीज़ होती है दोस्तों? जैसे मिसाल के तौर पर आजकल जितने भी काम हो रहे हैं PVC tape में ही हो रहे हैं, या किचन कैबिनेट्स हो गई, एलसीडी पैनल हो गया, अलमारी होगी, छोटा मोटा काम है, हर एक कस्टमर की यही सबसे पहले पसंद रहती है कि मैं PVC tape लगवाऊं। दोस्तों PVC tape क्यों लगाऊं? आजकल जितना भी काम होता है लैमिनेट में हो रहा है, क्योंकि बाद में क्या होता है अगर हम मार्चन वगैरह लगा देते हैं उसके लिए क्या होता है हमें साल दो साल बाद पॉलिश वाला फिर बुलाना पड़ता है। इसके लिए पॉलिश वाले का काम बिल्कुल इसके अंदर खत्म हो जाता है और ये फिनिशिंग बड़ी ज़बरदस्त देता है। दोस्तों मिसाल के तौर में आज मैं आपको बता भी देता हूँ, आजकल के टाइम में क्या हो गया, हमारे कारपेंटर लाइन में कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है। हम कहते हैं कॉम्पिटिशन ही बहुत ज़्यादा है। एक जगह मैं गुड़गांव में काम कर रहा था तो मैंने भी किचन ढाई लाख की ले रखी थी, तो दूसरा ठेकेदार था उसने भी ढाई लाख की किचन ले रखी थी, मुझे पहले पार्टी ने बाद में बुलाया मुझे। तो दोस्तों मेरी बात फाइनल होगी, जब मैंने काम करते हर एक ठेकेदार की यही होती है कि या तो इसने रेट बहुत ज़्यादा कम लिए होंगे, कुछ ना कुछ फ़र्क होगा। तो ऐसी उसने मुझसे बात की, कहता आपने काम कितने का लिया? मैं कहा यार मैंने भी ढाई लाख का लिया। कहता यार मेरे भी ढाई लाख का था। तो मैं कहा गलती कहाँ हुई? मैं कहा गलती भाई साहब आपसे यहाँ हुई, आपने टाइमिंग उनको कस्टमर को कितना टाइमिंग, कहता मैंने बाईस दिन का बोला था, तो मैं कहा मैंने आठ नौ दिन का टाइमिंग लिया। कहता ये कैसे काम हुआ ये? मैं कहा दोस्तों सारा मशीनों के द्वारा काम होता है और फिनिशिंग बड़ी ज़बरदस्त रहती है। जैसे हम जितनी भी edge banding tape वगैरह अप्लाई वगैरह करते हैं, हम लोग क्या करते हैं हाथ के साथ करते हैं। जैसे ये मैंने हाथ के साथ, यहाँ पर हमारी टेप होगी, ये वहां से तो अच्छी तरीके से प्रेस हो जाएगी, बाकी ये जगह ना आप अच्छी अगर ध्यान से देखोगे तो हल्की हल्की डबकें आ जाती हैं। ये कंपनी का काम करोगे, कंपनी वाले हमारे काम को बिल्कुल फेल कर देते हैं। तो दोस्तों जो सी हम edge banding Machine की बात कर रहे हैं, ये CANCO कंपनी की है। ये अपना पहले तो मेकिंग INDIA का प्रोडक्ट है, ये Ludhiana के अंदर बनता है। दोस्तों ऐसी बहुत सारी ये बड़ी बड़ी मशीनें बनाते हैं। तो आज जो सी हम बात करेंगे इनकी edge banding Machine के ऊपर करेंगे CANCO कंपनी की। दोस्तों इसको विदेशों तक भी लोगों ने, कस्टमर ने इसको लाइक किया है, जैसे यूएसए हो गया, कनाडा हो गया, अपने INDIA में तो बनती बनती है, बाहर के इसके कस्टमर तो पसंद करते हैं क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। तो हाँ दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं दो से तीन मिनट का आपको CANCO कंपनी का edge banding का डेमो दे रहा हूं। तो दोस्तों अगर आपको डिटेल से वीडियो चाहिए तो आपने क्या करना, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, तो मैं इसकी डिटेल से वीडियो बना दूंगा। और दोस्तों जो सर वीडियो का लाइक का टारगेट रखा वो मैंने दस हज़ार का रखा, वो मुझे पता मेरे कारपेंटर भाई वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे। तो दोस्तों चलो वीडियो शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Welcome to furniture Rayat. मेरा नाम है विक्रम सिंह और आप ये जो मशीन देख रहे हो ये है manual edge bander. अगर आप किचन कैबिनेट मैन्युफैक्चर करना चाहते हो या मॉडुलर किचन कैबिनेट के बिजनेस में आना चाहते हो तो ये मशीन बहुत ही ज़रूरी है। इस मशीन से PVC tape आप अप्लाई करते हो अपने डोर्स पैनल्स के एजेस पे। सारी किचन कैबिनेट के एजेस पे जो PVC tape है इसी मशीन से अप्लाई की जाती है।
इस मशीन में half millimetre, one millimetre, two millimetre, three millimetre thickness तक की टेप आप लगा सकते हो। इस मशीन में हॉट मेल्ट ग्लू यूज़ की जाती है। हॉट मेल्ट का मतलब जो ग्लू है वो 150 डिग्री पे मेल्ट हो जाती है। मेल्ट होने के बाद ये ग्लू दो ग्लू रोलर पे आती है, एक फ्रंट पे और बैक पे। जो फ्रंट वाला ग्लू रोलर है वो पैनल पे ग्लू अप्लाई करता है और जो बैक वाला ग्लू रोलर है वो टेप पे ग्लू अप्लाई करता है। और इसके बाद इसमें चार प्रेशर रोलर होते हैं, जिससे आपकी टेप जो है आपके पैनल के एज पे चिपक जाती है और एज ठंडा हो, जो ग्लू ठंडा होने के बाद आपका एज जो है वो वाटरप्रूफ हो जाता है। इस मशीन को edge banding Machine इसलिए भी कहते हैं क्योंकि ये एज को वाटरप्रूफ कर देती है, एज को बाइंड कर देती है। इस वजह से इस मशीन को edge banding Machine कहते हैं। हम ये मशीन पंद्रह साल से मैन्युफैक्चर करते कर रहे हैं Ludhiana, Punjab में। हमारी कंपनी का नाम CANCO MACHINES है। अगर आप ये मशीन बुक करवाना चाहते हो तो आप हमारे फ़ोन पे कॉल करके INDIA में बुक करवा सकते हो। अगर आपको ये मशीन यूएस कनाडा में चाहिए तो आप यूएस कनाडा के फ़ोन नंबर पे आप कॉल करके ये मशीन बुक करवा सकते हो। मोस्ट ऑफ द टाइम ये मशीन हमारे पास स्टॉक में रहती है, बट अगर स्टॉक में ना हो तो आपको ये ये बुक कराने के बाद पंद्रह दिन में आप डिलीवरी ले सकते हो। पंद्रह या बीस दिन में आपको ये मशीन मिल जाएगी। इस मशीन की कीमत एक लाख तीस हज़ार है। आप फ़ोन पे भी ये मशीन बुक करवा सकते हो या फिर हमारी फैक्ट्री में भी विज़िट कर सकते हो। हमारी फैक्ट्री Ludhiana, Punjab में है। आप जब मर्ज़ी ट्रेन पकड़ के, कार से ड्राइव करके जब मर्ज़ी हमारे पास आ जाए, आ सकते हैं।
दोस्तों ये आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद।